हेलो एंड वेलकम दोस्तों स्वागत है आपका फिट से मेरे चैनल पे तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए काफी करमाल की गुड नियूज लेके आया हूँ जैसे कि आप सभी को पता होगा कि जो सैमसंग है उसने रिसेंटली अपनी जो अपडेट पॉलिस यह उसको चेंज कर दिया था और बतायत जारा था कि जो सैमसंग के फ्लेक्शिफ डिवाइसे हैं और जो सैमसंग के A-series के कुछ सेलेक्टिड डिवाइसे हैं जैसे कि सैमसंग का A-51 और सैमसंग का A-71 और इन दोनों ही डिवाइसे के जो 5G वेरेंट्स हैं उनमें भी सैमस तो दोस्तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार विजट करेंगे तो प्लीज मेरे चैनल पर पहली बार विजट करेंगे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए साल में बेल एकन को प्रेस कीजिए और आज की इस वीडियो का लाइक टागेट हम लों रखते हैं 50 लाइक मुझे पता आप जरूर से कंपलीट कर देंगे तो दोस्तों चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं दोस्तों सबसे पहले बात करें सैमसंग के उस मिल रेंज की डिवाइस की जिसके लिए सैमसंग फाइनली तीन मेजरेस अपडेट रोल आउट कराने वाला है तो वो सैमसंग का M20 डिवाइस है हाँ दोस्तों सैमसंग अपने M20 डिवाइस के लिए तीन मेजरेस अपडेट रोल आउट कराने वाला है और दोस्तों मैं आपको बता दूं सैमसंग के M20 डिवाइस को अल्रेडी दो मेजरेस अपडेट देखने को मिल चुके हैं और यह जो डिवाइस था Out of the Box Android Oreo के साथ launch किया गया था और Samsung ने इस device में Android 5 और Android 10 का जो update था वो roll out करा दिया था लेकिन अब rumors आ रहे हैं कि Samsung के M20 device में आपको Android 11 का जो update है वो भी देखने को मिल जाएगा जो कि काफी बड़ी good news है Samsung के M20 device के users के लिए दोस्तो देखते हैं Samsung future में क्या करता है दोस्तो आज की इस वीडियो में ये information आप सभी के साथ share करने थी दोस्तो अगर Samsung के M20 device के related और भी कोई news आती है या फिर Samsung कोई update roll out कराता है तो आपको मेरे चैनल पर information मिल जाएगी दोस्तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लोगी तो प्लीज वीडियो को like कीजिए share कीजिए comment कीजिए अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार visit करें तो प्लीज मेरे चैनल को subscribe कर दीजिए साथ मेबल अकन को press कीजिए तो दोस्तो तब तक के लिए good bye मिलते हैं next वीडियो में